हागु, हागु, हागु पुलिस के लोगों ने हमें हमारे ही कार्याले में नजर बंद कर लिया और हमारे कई साथियों को गाड़ी के जरिये जेल भेज दिया इसके लावा उन्होंने कहा कि हमारा ओदेश मुख्यमंत्री को गाली देना नहीं या फिर उन पर कोई अभद्र टिपनी करना नहीं था चाते थे कि क्या मुख्यमंत्री जी आपको लगता है कि आपको प्रदेश की बेटियों से ज्यादा गायों की सुरक्षा प्यारी है इसलिए आप उन्नाव जैसे कांड को छोड़ कर यहां जन्पद में अपने अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक करने आए है इन सबसे असा प्रतीत होता है कि इस सरकार में वाकई में जंगल राज कायम हो चुका है जिसके चलते आज प्रदेश की बहु बेटियों की आप रूस सुरक्षित नहीं है जिसके अधिकारियों के इस समीक्षा बैठक करने आए उनके लिए बेटियों से ज्यादा गायक की सुरक्षा ज्यादा जूरी है ऐसा मैसूस हो रहा है और हम लोग यहां तार्याले से निकल रहे थे तो पुलिस की घेरा बंदी हो गई हम लोग को वहां जाने से रोका जा रहा है अगर इसी तरह से एक्टेव वह जब महिनाओं साथ भलतकार इस तरह की घटना होती है यूपी के आयोध्या में विकास खंड बीकापुर के ग्लोबल इंटर कॉलेज सोनखरी में रविवार को स्लाम और समा सेवा विशय पर विचार गोस्ट्री का आयोजन किया गया और तमाम गरीबों में कंबल बाटे गया इस कारिक्रम का आयोजन समाजिक संस्ता फलाहुल मुस्लमीन सोनखरी द्वारा किया गया था इस दौरान आपसी भाई चारा सोहर्द की मिसाल देखने को मिली कारिक्रम में महान समाज से वीविकास खंड मसोधा पंचम से जिला पंचायत सदस से प्रवेश कुमार वर्मा राम जनभूमी के मुख्य पुजारी आचारे सतेंदर दास और बाबरी मस्जित के पक्षकार रहे कारिक्रम को संबोधित करते हैं उपजिलादिकारी लवकुमार सिंग ने कहा कि जाती और धर्म कोई हो सबसे बड़ी मनिशता होती है कारिक्रम की अधिष्टा युनाइटेड एरलाइन्स शिकागो के सीनियर मैनेजर एहमद कमाल ने की वही मुख्याती थी हाई कोट लखनो बेंच के एडिशनल एड्वोकेट मदन मोहन पांडे ने कहा कि अच्छी बातों को सुनने के साथ चिंतन मनन और उस पर अमल भी करना चाहिए आयोजक और सोसाइटी के चेर्मेन मौलान एहमद सिराज ने कारिक्रम में आई लोगों का आभार भीज रताया लखनो में आल इंडिया शिया परसनल लॉबोर्ड कि अदिवेशन में मौलाना यासूब अब्बास ने नर्सी को लेकर एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि नर्सी मौब लीचिंग पर और शिया सुनी बखफ बोर्ड एक करने पर चर्चा की जा रहे है और उन्होंने कहा कि हम नर्सी के खिलाफ नहीं है मगर उनकी मांग है कि नर्सी पर सरकार एक बार पुनर विचार करे इसके अलावा मौलाना ने कहा कि हम अलफसंक्यक के अंदर के अलफसंक्यक हैं जितना जुल्म शिया समुदाय पर हो रहा है उतना किसी और पर नहीं। शिया को अफगानिस्तान में और पाकिस्तान में मारा जा रहा है। वहीं शियाओं के लिए कैनेडा ने दर्वाजा खोल दिया है और पना देने का काम कर रहा है। क्या हिंदुस्तान सरकार्शियाओं के लिए दरवाजा नहीं खोल सकती है वहें अनार्सी पर पुनर विचार के लिए वो प्रधान मंत्री और भाजपा अध्यक्ष को पत्र भेजेंगे जोंदेश में महिला सुरक्षा के लिए कई तरह के कानून बनाय जा रहे हैं वहें रेब जासी घटनाओं के आंकड़े बढ़ते ही जा रहे हैं ताजा मामला लखनों के मड्या उठाना छेतर काकोली गाओं का है जोहां एक 17 वर्षे किशोरी ने जहर खा कर आत्मत्या करने की कोशिश की जिसका इलाज लखनों के KGM से स्थित्ट ट्रॉमा सेंटर में चल रहा है आपको बता दे कि ऐसी आशन का जरताई जा रही है कि किशोरी के साथ गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया गया है फलाल पुलिस ने F.I.R. दर्च कर तीन लोगों को हिरासत में ले लिया है यूपी में इन दिनों गैंगरे पीड़िता की मौत के बाद राजनीती दिन पर दिन करमाती चली जा रही है हैदराबाद एंकाउंचर के बाद देश के सभी लोग तेलंगाना पुलिस की जहां बढ़ाई कर रहे हैं तो वहीं यूपी में सभी विपक्षी पार्टियां पीजेपी को घिरते हुए मुख्य मंत्री से इस्तीफा देने की मांग कर रहे है उन्नाओ के बाद कानपुर में भी सरकार घिरती जा रही है वही विपक्षी पार्टियां भी सरकार को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाहती कानपुर दिहात में गैंग रेप पीडिता की मौत के बाद अब राजन्यातिक लोगों का पीडिता के घर आने जाने का सिलसला शिरू हो गया है रूरा थाने में गैंग रेप पीडिता को जब पुलिस से नयाय नहीं मिला तो उसने निराश होकर खुद कुशी कर ली वही परीजनों का आरोप है कि पुलिस की लापरवाही और मेली भगत के चलते आरोपियों की ग्रफतारी नहीं की जात सकी है वही पीडिता की मौत के बाद कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष सपाकार करता और बाद में बीजेपी सदर विधाय का भी पहुँची कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजेस सिंग ने सरकार को घिरते हो कहा कि सरकार एक विफल रास्ते पर है साथी उन्होंने कहा कि महिलाओं की सुरक्षा की ये सरकार सिर्फ बात ही करती है इसके अलाबा उन्होंने कहा कि योगी राज में पुले सपरादियों से मिली हुई है इसलिए पीडितों को न्याय नहीं मिलता जंगल राज बन गया उत्तर प्रदेश में एक बेटी के साथ 13 नौंबर की घटना है गैंग रेप होता है बंदग बना के रखा जाता है न्याय की आसलिए कप्तान के कार्याले में आई जी के कार्याले में थाने का चक्कर लगाती है दस दिनों तक कोर्ट में ब्यान के नाम पर उसे थाने में रखा जाता है अकिरिस उत्तर प्रदेश को हो क्या गया है उत्तर प्रदेश के मुकमंत्री को जबाब देना होगा कि वह परादियों के साथ खड़ी है कि महिलाओं के साथ कड़िया जिन के साथ इस तरह की घटना हो रही है हाई लड़किया जला दी जा रहे है 13 नवंबर से लेकर आज तक न्याय की आस में एक बेटी रोज रोज तमाम अधिकारियों के घर में चक्कर लगा रही फिर भी कारवाई नहीं की मुकमंत्री जी आज जारकंड मद्ध परदेश करनाटक जाकर भासर देते हैं उत्तर परदेश समल नहीं रहा क्या हुआ है आज आज घर की बेटिया बहने निकलने में अपने आप में डर में डर का महौल है वही सपा भी राजनीती करने में पीछे नहीं रही अकिलेश यादव ने 3-10 से टीम पीडिता के घर में भेश कर उनका हाल चाल जाना आपको बता दे कानपुर्णगर के MLA मिताब बाशपेई और MLC दिलीपी आदव ने कहा कि सरकार पीडितों को कोई नयाय नहीं दे पा रही है सिर्फ बाते ही कर रही है पुलिस आरोपियों के साथ मिली हुई है पुलिस ने जब मुकदमा लिखा तो उसने आरोपियों पर कारवाई क्यों नहीं की वही उन्होंने कहा कि पीडित परिवार को यूपी सरकार की तरफ से 50 लाख रुपे और एक मकान मिलना चाहिए ये मुद्धा विधान परिशत और विधान सभा में भी उठाया जाएगा हम लोग दुखी हैं कि उसी तरह से एक बड़ी घटना ये कानपूर देहात में भी हुई जिसमें पीडिता ने मजबूर होकर के आजमत्या कर ली सासन की समवेदन हिंता, पुलिस की घोर लापरवाही, पुलिस की अपरादियों से मिली भगत आज एक कारण है जिसकी वेसे आज बेटी हमारे बीच में नहीं है, तेरा तारीक को बेटी गाइब हुई थी, पुलिस को ततकाल सूचना दी गई थी और ये बताया भी गया था कौन लोग ले आ सकते हैं, कौन लोग उसको कर सकते हैं उनपर यदि कारण वाई तेरा तारीक को कुछ हो गई होती तो बेटी सकूसल होती, 16 तारीक को FIIR होई, 363-366, यदि कारण है 16 तारीक को हो गई होती, तो भी बेटी किसी ना किसी रूप में हम लोग बीच में होती, पर पुलिस अपने खेल में वेस थी, लगातार परिवार दोड़ता रहा, अधिकारियों संपर्क करता रहा, पुलिस लापरवाही बरत्ती रही, आखिर जब पुलिस ने मेडिकल भी करा लिया, ये सावित हो गया कि बेटी 16 साल की थी, नावालिक थी, उसके बाद भी पुलिस नहीं चेती, 28 तारिक को मईस्ट्रेटी बयान होते हैं, मैस्ट्री बयान को तो महिला समन्दी तारोप में संपूर्ण साक्ष बाना गया है, अत्व संबेदन सील है, बेटियों के मसले को लेके, चुकि उसका सीधा-सीधा कल का घटना करम है, खुझ जाके अकेले बिदान भावन के सामने बैठे, और आज उन्होंने के सदस है, बिदाइक जी, और राजपाल कफषप जी, चुकि कफषप के परवार की घटना है, उनको भी उन्होंने लगाया है, अब गंभीरता से जो मामला यह आए दिन घटना हैं घट रहेंगे, जो आदेश होगा राफ्ट इद्दक जी का और सरकार के से कैसे न्याय द लाना है, हम लोग पूरा प्रयाव करेंगे, और यह मामला अगर होगा, तो बिदान परफ़त की कमेटी में भी रखेंगे, विदान सबा की में रखेंगे और फत्ता तारीक से हाउस है, हाउस में भी सारे मामले हम लोग उठाएंगे वाई मृत्का के पिता का कहना है कि सबसे पहले थाना पुलिस को सस्पेंट किया जाए उसके बाद सीयो अकबरपुर अर्पित कपूर को क्योंकि सीयो को मामले की पूरी जानकारी थी बावजूद इसके भी कोई करवाई नहीं की गई एसपी गाउ तक आया और हम लोगों से नहीं मिले प्लाल के लिए इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे बिस्टार न्यूज नमस्कार